अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने वाले हैं green moongdaldosa. बहुत ही healthy and tasty dosa recipe है ये। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो, या फिर आप हेल्दी खाना हो तो आप इस तरह से डोसा बनाकर खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। देखिए मैंने यहाँ 1 कप मूंग दाल को भिगा कर रखा था। सुबह ब्रेकफास्ट के लिए बना रही हूँ, इसीलिए ओवरनाइट भिगा कर रखा है। इस तरह से आप देख सकते हैं अच्छे से भीग चुकी है। आप डिनर या लंच में बना रहे हैं तो आप 4 से 5 घंटे भिगा कर इसे बना सकते हैं। और इसमें डालने के लिए मैंने लिया है 3 हरे मिर्च लिया है और 3 छोटे से इस तरह के मीडियम साइज़ के प्याज लिया है। और यहाँ पे मैंने लिया है 1 टीस्पून ज़ीरा और छोटा सा टुकड़ा अदरक का और 1/4 टीस्पून मेथी के दाने, थोड़े से कड़ी पत्ता लिया है। अब हम एक मिक्सी जार में मूंग दाल डालेंगे जो भिगा कर रखा था हमने, और इसी में डालेंगे प्याज और हरे मिर्च को भी, और इसी में डालेंगे हम ज़ीरा, अदरक और मेथी के दाने, कड़ी पत्ता भी इसमें डाल लेंगे। और इसी के साथ थोड़ा सा नमक डालेंगे, हाफ टी स्पून नमक डाला है, आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। आपके पास पिंक सॉल्ट हो तो आप वो भी डाल सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होता है। और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने ग्राइंड कर लिया है। आपको इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके डोसा बैटर के जैसा बना लेना है। ना तो ये बहुत ही थिक रहना है, ना ही ये लूज़ रहना है। इस तरह से आप इसका कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर लें। अब हम यहाँ एक पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है और इसके ऊपर लगा देंगे थोड़ा सा ऑयल, ग्रीस कर लेंगे। यहाँ पे ऑलिव ऑयल हो तो आप ऑलिव ऑयल लगा सकते हैं। यहाँ नॉर्मल कुकिंग ऑयल ग्रीस कर रही हूँ। और इसी में एक स्पैचुला फुल हम डालेंगे मूंग दाल का बैटर और इसे इस तरह से डोसे के जैसा स्प्रेड कर लेंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है और इसे सेकने के लिए सिर्फ 2 से 3 मिनट का वक्त लगेगा और ये बहुत ही टेस्टी बनने वाला रेसिपी है। जो लोग हेल्थ कॉन्शियस है या फिर आप डाइट में है तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। और मैंने यहाँ पे 1 टीस्पून घी ऐड किया है। देखिए आप यहाँ पे कुकिंग ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा हेल्दी रहने के लिए मैंने घी ऐड किया है। और इसे अच्छे से हल्के हाथों से इस तरह से टर्न कर रही हूँ। इस पर हमने ज़ीरा डाला है। ये ज़ीरा आपको कॉन्स्टिपेशन होने से बचाएगा और आपको आसानी से डाइजेस्ट भी हो जाएगा।
और हमने इसमें डाला है कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता आपको हेयर के लिए बहुत ही अच्छा होगा और मेथी के दानों से भी आपको बहुत सारे फ़ायदे होंगे। देखिए, मैंने दूसरे साइड को भी अच्छे से सेक लिया है। अब हम इस हेल्दी डोसे को एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए, मैंने इस तरह से फोल्ड करके एक सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसी तरह से सेम ऑयल ग्रीस कर लेंगे और डोसा बैटर को डालकर स्प्रेड कर लेंगे डोसे के जैसा। अच्छे से स्प्रेड करने के बाद इसे अच्छे से सेकने देंगे 2 से 3 मिनट के लिए। आप चाहे तो ढक्कन लगाकर भी सेक सकते हैं। और इसी के ऊपर थोड़ा सा घी स्प्रिंकल कर लेंगे या फिर आप बटर भी डाल सकते हैं। और इसे इस तरह से आहिस्ता टर्न कर लेंगे। जितनी देर आपकी मूंग दाल सोख होगी आपको उतना लाइट फील होगा, इससे ब्लोटिंग के प्रॉब्लम भी नहीं होगा। और देखिए, हमारा दूसरा डोसा भी बनकर तैयार हो गया है। आप इस डोसे को इसी तरह से खा सकते हैं या फिर आप किसी चटनी या करी के साथ भी, जो भी घर में आपको अवेलेबल है उसके साथ सर्व करें। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनने वाली रेसिपी है। अगर आपको ये डिलीशियस और हेल्दी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया हो तो प्लीज़ SUBSCRIBE भी ज़रूर कर लें। Thanks for watching.